नमस्ते दोस्तों, आज मैं आपके साथ हूँ Black Panther Wakanda Forever के ट्रेलर के बारे में समझाएँ करने जा रहा हूँ। Black Panther Wakanda Forever एक आने वाली मार्वल फ़िल्म है, जो 2022 में रिलीज़ होने वाली है। ये फ़िल्म Black Panther का सीक्वल है, जो 2018 में रिलीज़ हुई थी। इस फ़िल्म के ट्रेलर में वकांडा के राजसी परिदृश्य, सांस्कृतिक परंपराएँ और उन्नत तकनीक दिखाया गया है। वकांडा के वाइब्रेनियम रिजर्व को प्रोटेक्ट करना इस फ़िल्म का मुख्य प्लॉट है। इस ट्रेलर में Black Panther का अभी तक कोई भी झलक नहीं दिया गया है, लेकिन लोगों को उनकी याद फिर से ताज़ा करने के लिए छल्ला के ग्रेवस्टोन की एक शॉट दिखाई गई है। क्या ट्रेलर के अंत में हमें पता चलता है कि इस फ़िल्म में Black Panther की जगह कोई नया किरदार Black Panther बनेगा? इसका खुलासा बहुत सस्पेंसफुल था और लोग इस फ़िल्म का इंतज़ार कर रहे हैं। Black Panther Wakanda Forever के ट्रेलर में बहुत सारे ईस्टर एग्स और रेफरेंस भी दिखाए गए हैं, जो एमसीयू के और मूवी से कनेक्ट करते हैं। ये ट्रेलर बहुत एंटरटेनिंग और इंटरेस्टिंग है। The Black Panther Wakanda Forever का ट्रेलर न केवल फ़िल्म के लिए एक स्टैंडअलोन ट्रेलर है, बल्कि इसमें कई संदर्भ और ईस्टर अंडे भी शामिल हैं, जो इसे बड़े मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स एमसीयू से जोड़ते हैं। सबसे रोमांचक ईस्टर अंडे में से एक वकंदन जहाज़ की उपस्थिति है, जो एवेंजर्स इन्फिनिटी वॉर में देखे गए जैसा दिखता है। यह जहाज़ सुझाव दे सकता है कि Wakanda Forever की घटनाएँ उसी समय के आसपास होती हैं, जब उस फ़िल्म की घटनाएँ होती हैं, या वाकांडा एमसीयू में आगामी संघर्षों में शामिल हो सकता है। एक और पेचीदा संदर्भ एक दृश्य का समावेश है, जहाँ शुरी को किसी तकनीक पर काम करते हुए देखा जाता है। यह दृश्य संभावित रूप से उसे Black Panther की भूमिका निभाने का संकेत दे सकता है, जैसा कि उसने कॉमिक्स में किया है। इसके अतिरिक्त ट्रेलर में नाकिया की क्लासिक कॉमिक बुक पोशाक पहने हुए एक शॉट भी शामिल है, जो उसके कॉमिक बुक इतिहास के लिए इशारा कर सकता है। ट्रेलर में सोकोविया समझौते का एक संदर्भ भी शामिल है, जिसे कैप्टन अमेरिका सिविल वॉर में पेश किया गया था। यह सुझाव दे सकता है कि वाकांडा एमसीयू में एवेंजर्स और अन्य बलों के बीच भविष्य के संघर्षों में कुछ क्षमता में शामिल होगा। कुल मिलाकर, इन ईस्टर अंडे और संदर्भों को शामिल करना एमसीयू प्रशंसकों के लिए रोमांचक है, क्योंकि यह अधिक गहराई जोड़ता है और ब्रह्मांड को और भी जोड़ता है। यह स्पष्ट है कि Black Panther Wakanda Forever न केवल एक स्टैंडअलोन फ़िल्म होगी, बल्कि एमसीयू के भविष्य में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगी। तो यह थी मेरी Black Panther Wakanda Forever trailer के बारे में व्याख्या। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी और आपको इस फ़िल्म का इंतज़ार करने की एक्साइटमेंट बढ़ा दी होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना न भूलें।